Hello guys, good morning, नमस्कार, जय Shri Ram. Welcome back to my channel Black Beast. This is Akhilesh और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल blackbeast. तो आज हम बात करने वाले हैं BhotiyaDogs के बारे में। Why should you adopt Bhotia dog and why should not you adopt Bhotia dog? क्यों आपको BhotiyaDog पालना चाहिए और क्यों आपको BhotiyaDog नहीं पालना चाहिए। बेसिकली आज हम BhotiyaDogs के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स पर चर्चा करने वाले हैं। और यह इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कुछ लोग बिना इस breed को समझे हुए, बिना इस breed की प्रॉपर नॉलेज लिए हुए केवल BhotiyaDog को उनके लुक वाइज और guarding एबिलिटी को देखकर इन्हें घर पर लेकर आ जाते हैं, लेकिन उनकी लाइफस्टाइल को ये breed सूट नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से बाद में बहुत से लोग इन dogs को सड़कों में छोड़ देते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। जब भी आप dogs को घर पर लेकर आते हो या घर पर लेके आने की सोचते हो तो सबसे पहले dogs की ब्रीडिंग standard को लेकर, dog की ब्रीड्स की प्रेफरेंस को लेकर और अपनी प्रेफरेंस dog को लेकर इन बातों पर सोचना, चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आपकी क्या रिक्वायरमेंट है dog को लेकर और dogs breed की जो आप घर पर लेकर आते हो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है आपको लेकर, तो इस बातों में चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको guarding dog की guarding breed चाहिए और आप फिर लैब्राडोर या बहुत ही friendly dog लेकर आते हो तो वो आपकी कुछ काम की नहीं है और आप उससे बाद में परेशान हो सकते हो। या आपको बहुत ही friendly dog चाहिए और आप आप guarding dog लेकर आते हो तो भी आप उससे परेशान हो सकते हो। तो अब हम बात करते हैं, जब भी आप dog को घर पर लेकर आने की सोचते हो तो सबसे पहले खुद से आप ये क्वेश्चन कीजिए कि क्या आप dogs की लाइफ टाइम कमिटमेंट ले सकते हो? क्या आप अपने dogs को 10 से 15 साल अपने साथ रखने को तैयार हो? अगर आपका आंसर हाँ है तो आप बिल्कुल dogs को घर पर लेकर आइए और उन्हें प्रॉपर रिस्पेक्ट और लव दीजिए जो वो डिज़र्व करते हैं। और अगर आपका आंसर नहीं है तो प्लीज़ dogs को घर पर लेकर मत आइए, क्योंकि आपकी लाइफ में तो हज़ारों लोग होते हैं जिनसे आप बातें करते हो, जिनसे आप कनेक्ट होते हो, लेकिन आपके dogs की लाइफ में केवल एक ही इंसान वो होते हैं जिन्हें वो प्यार करते हैं, जिनसे वो कनेक्ट होते हैं, और वो इंसान होते हैं आप। तो ऐसे में अगर कुछ टाइम पालने के बाद आप अपने dog को अबेंडन कर देते हो या किसी और को दे देते हो तो ये बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग मोमेंट होता है किसी भी dog के लिए, किसी भी पेट के लिए। So please never abandon your pet. और इसलिए लेने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी और उसकी प्रेफरेंसेस breed के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं मेन टॉपिक पर, BhotiyaDog के बारे में। Why should you adopt Bhotia dog? क्यों आपको BhotiyaDog पालनी चाहिए? फर्स्ट रीजन है great guard dog. Bhotia dog बहुत ही अच्छे guard dog होते हैं और पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस हैं अपनी guarding स्किल को लेकर। अगर आपको guarding का कंसर्न रहता है तो BhotiyaDog आपके लिए बेस्ट है।
Second, loyal dog. Bhotia dog बहुत ही अच्छे लॉयल डॉग होते हैं अपनी फैमिली के लिए, अपने ऑनर के लिए। Third, very good family dog, very good companion. ऐसा नहीं है कि ये केवल guarding डॉग है, ये फैमिली के लिए भी बहुत अच्छे कंपेनन का काम करते हैं और बच्चों के साथ स्पेशली बहुत ही friendly डॉग होते हैं BhotiyaDog. अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो आप बिल्कुल इन्हें फैमिली में बच्चों के साथ छोड़ सकते हो, तो काफ़ी अच्छे friendly होते हैं बच्चों के लिए। और नंबर फोर्थ है इसका बहुत ही हेल्दी डॉग breed, क्योंकि ये indian dog breed है और इसमें नॉर्मली कोई हेल्थ इश्यू नहीं देखे गए हैं। काफ़ी अच्छी डॉग breed होती है, बिल्कुल rough and tough dog breed है और जैसे फॉरेन breed में काफ़ी हेल्थ इश्यू आ जाते हैं बाद में, तो इनमें ये बिल्कुल हेल्दी डॉग breed है। और इसका फिफ्थ रीज़न है, अगर आपके पास फार्म एरिया है और आप कोई खेतों में या फसल में या कुछ भी आपका कैसा भी फार्म एरिया है और आप चाहते हो कि ये guarding का कंसर्न है और आप जानवरों को अपने फार्म से या अपनी फसल को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने जानवरों, जंगली जानवरों को दूर रखना चाहते हो, तो BhotiyaDog आपके लिए एक बहुत ही बेहतर विकल्प है, क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल डॉग होते हैं और बहुत ही फियरलेस डॉग breed है। ये दो डॉग मिलकर लेपर्ड को भी आराम से डिफीट कर सकते हैं। तो अगर फार्म एरिया में आपको आपकी फसल या आपके एक फार्म में कुछ प्रोटेक्ट करने के लिए आपको डॉग चाहिए तो BhotiyaDog आपके लिए बेहतर विकल्प है। अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट पर, why should you not adopt Bhotia dog. अब हम इसके नेगेटिव पॉइंट पर चर्चा करेंगे। बेसिकली नेगेटिव पॉइंट तो नहीं है, लेकिन अगर आपको कुछ पॉइंट में इनके बारे में जान लेना भी बहुत ज़रूरी है अगर आप BhotiyaDog लेने की सोचते हो, ताकि बाद में आपको प्रॉब्लम ना हो। फर्स्ट, एक तो BhotiyaDog बहुत ही कोल्ड एनवायरनमेंट की डॉग breed है। अगर आप कोल्ड प्लेस में रहते हो तो आपके लिए ये बहुत ही परफेक्ट है, लेकिन अगर आप वार्म प्लेसेस में रहते हो तो समर में इनकी एक्स्ट्रा केयर की बहुत ज़रूरत पड़ती है। आप इन्हें सूटेबल टेम्परेचर दे सकते हो। अगर आप गर्मियों में रहते हो, गर्म इलाकों में, तो आपको इन्हें समर में एसी कूलर प्रोवाइड करना मैंडेटरी है इनके लिए। और अगर आप इन्हें एसी प्रोवाइड कर सकते हो, कूलर या जो भी ठंडी जगह इनके लिए सूटेबल है वो आप इन्हें प्रोवाइड कर सकते हो, तो ये बेहतर है आपके लिए। और अगर आपको चाहिए केवल आपको बाहर पर ही रखना है और आपको प्रॉपर ये चीज़ें नहीं है तो प्लीज़ तो फिर BhotiyaDog मत लीजिए अगर आप इन्हें ये प्रोवाइड नहीं कर सकते हो। सेकंड है एनर्जेटिक डॉग breed. ये BhotiyaDog बहुत ही एनर्जेटिक डॉग breed होती है। ये अपने नेटिव प्लेस में या जो गांव में जहाँ पर ये पाए जाते हैं अराउंड 20 टू 25 किलोमीटर इनकी पर डे वॉकिंग होती है। ये खुली जगहों पर घूमते हैं, इन्हें घूमना फिरना बहुत पसंद होता है।
तो अगर आप, आपके पास बहुत ही अच्छी ओपन स्पेस है, आप गांव में रहते हो या काफ़ी ओपन स्पेस है, तो आप इसे ले सकते हो या आपके पास बहुत ही अच्छे से रह सकते हैं। लेकिन अगर आप इन्हें शहरों में लेके जाते हो या जहाँ पर प्लेसेस कम होते हैं, तो अगर आप इन्हें ऐसी जगह पर लेकर जाते हो तो आपको इन्हें प्रॉपर टाइम देना होगा। अराउंड इवनिंग और मॉर्निंग में एटलीस्ट 40 टू 50 मिनट्स की वॉकिंग इन्हें डेली बहुत ही ज़रूरी है। यदि आप इन्हें प्रॉपर टाइम दे सकते हो और डेली प्रॉपर वॉक दे सकते हो तो BhotiyaDog आप बिल्कुल ले सकते हो। अदरवाइज़ अगर आप इन्हें प्रॉपर वॉक नहीं दोगे तो और इन्हें चेन में बांधे हुए रखोगे तो ये अग्रेसिव भी हो सकते हैं और आपके घर से भाग भी सकते हैं। और ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि काफ़ी लोग, आपने देखा होगा शहरों में काफ़ी सड़कों में छोड़ देते हैं लोग, पहले शौक से तो लेकर आ जाते हैं लेकिन बाद में सड़कों में छोड़ देते हैं BhotiyaDog को, जो कि बिल्कुल गलत है। और उसका रीज़न यही है क्योंकि ये थोड़ा भागने वागने वाली breed होती है, इंडिपेंडेंट dog breed है, इन्हें बंदना, एक कमरे में बंद होना पसंद नहीं है, इसकी वजह से भागना, भागने के केस इनमें ज़्यादा होते हैं। और लास्ट है एक tranaibility. देखो बेसिकली BhotiyaDog बहुत ही अच्छे guard dog होते हैं। ये नेचुरली guard dog है, इन्हें guarding को लेकर कोई भी ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा BhotiyaDog एक रॉयल dog breed होती है जो इंडिपेंडेंट नेचर के डॉग होते हैं, इनका बॉसी नेचर होता है और किंग टाइप एटीट्यूड होने की वजह से, इंडिपेंडेंट नेचर की वजह से ये डॉग किसी को भी फॉलो करना पसंद नहीं करते हैं। इनका अपना माइंडसेट होता है। सिंपल सी वर्डिंग में BhotiyaDog वो डॉग नहीं है जो आपकी हर एक बात को, हर एक कमांड को फॉलो करे। They don't like to follow anyone. अगर आप ऐसा डॉग चाहते हो जो आपकी हर एक बात को फॉलो करे और हर एक बात माने तो BhotiyaDog आपके लिए बिल्कुल भी सही breed नहीं है। He has own mindset and he is king. केवल 95% BhotiyaDog trainable नहीं होते हैं। Only 5% BhotiyaDog can be trained. और अगर आप सोचते हो कि आप ट्रेनर हायर करके BhotiyaDog को ट्रेन कर सकते हो तो it's very difficult, it's very hard to train them, क्योंकि 95% BhotiyaDog ट्रेन नहीं हो पाते हैं। 5% डॉग ही ट्रेन हो पाते हैं और वो भी इन्हें आप केवल नॉर्मली ट्रेन कर सकते हो। अब इन्हें जैसे प्रो लेवल की ट्रेनिंग लाइक जर्मन शेफर्ड या लैब्राडोर की तरह आप अगर ट्रेन करना चाहो तो बहुत ही मुश्किल है, जो कि जैसे लैब्राडोर या जर्मन शेफर्ड को ट्रेन करते हैं जो हर एक टास्क को फॉलो करते हैं, तो ऐसा BhotiyaDog में हो पाना बहुत ही मुश्किल होता है, बहुत ही रेयर है। क्योंकि ये breed normally rough and tough dog breed होती है, माउंटेन dog breed है, इंडिपेंडेंट नेचर का होता है और इनकी स्पेशलिटीज़ होती है इनकी guarding स्किल। तो अगर आपको guarding का कंसर्न है और guarding के लिए आप डॉग लेना चाहते हो तो BhotiyaDog आपके लिए बेहतर विकल्प है। और एक बार BhotiyaDog आप लेना चाहते हो तो उससे पहले एक बार video ज़रूर देखिए, और अगर आपको ये प्रेफरेंस अगर सूटेबल होती है तो ही BhotiyaDog लीजिए, वरना बाद में अगर आप पहले शौक से ले लेते हो और बाद में छोड़ देते हो तो बहुत ही गलत है। So thank you so much for watching this video and if you like the video so please make sure to subscribe the channel also. और वीडियो को जो भी कोई BhotiyaDog लेने की अगर आप सोचते हो तो प्लीज़ वीडियो ज़रूर देखिए, वीडियो को ज़रूर आगे शेयर कीजिए। So thank you so much. जय श्री राम।